नमस्कार सुबागत है आपका फुल इन फाइनल की करने जा रहे हैं शुरबात आपके साथ मैं हूँ सुर्भी शर्मा मिडलीश में महा युद हुती से शुरू इरान पर खत्म वार्ड जोन से आ रहा ही तमाम बड़ी खबरों का करेंगे रोग जहां आईडिएफ के वनसक वार हुआ आईडिएफ के विद्वनसक हमले के बाद दूसरी बड़ी खबर का करते हैं रुख जहां देखें किस तरीके से एक और वार जोन में इस्रेली टैंक को उड़ाने को लेकर बड़ी खबर आई वेस्ट बांक में आईडिएफ का ये बड़ा हमला देखिए लेकर हमाज के रोकिट को आईडिएफ ने इंटरसेप्ट किया है आन यूनिस में इस्रेल का बड़ा हमला एक और बड़ी खबार नसीर हॉस्पिटल को निशाना बनाने की की गई कोसिश जुरेली पेम ने तने आओ कि घर के बाहर प्रदर्शन की तस्पीर भी होगी आपके सामने जहां बंदकों को परिवारों ने रिहाई की मांग के साथ जोड़दार प्रदर्शन किया वी बड़ी खबर जहां बड़े युद्ध की तैयारी कर रहा है इरान मीडिया रिपोर्ट्स के हवाले से बड़े दावे इरान से मिल रही हैं तैयारियों के संकेत और यूख्रेन में रूस के बड़े मिसाइल हमले को लेकर खबर जहां सूच 25 से यूख्रेनी ठेकानों पर मिसाइले दागी गई थे यूख्रेनी ठेकानों को टागेट करते वे कैसे मिसाइल दागी गई तस्वीर आपके सामने है नर्थ कोरिया की बड़ी सेने तैयारी को लेकर अगली बड़ी खबर आटमी अडर्वाटर द्रोन का किया गया टेस्ट इंफरमेशन वाल का रुख करते हुए ये तमाम बड़ी खबरे आपके सामने जहां आपने देखा किस तरेक्टे से IDF के विधवन्सक वार की एक और तस्वीरे सामने आई है और वाड जोन में ही इस्रेली टांक को कैसे उड़ा दिया गया वेस्ट बांक में IDF के इस बड़े हमले को लेकर खबर आई वही खबर ये है कि हाइफा की उपर जबर्दस रोकेट वार किया गया है और साथी खान यूनिस्ट में इस्रेल ने बड़े हमले को दिया है अंजाम इसके अलावा बंदकों की रहाई को देखते हुए इस्रेल में लगातार प्रदर्शन बढ़ता जा रहा है नेतनी आओ के घर के बाहर प्रदर्शन की तस्वीर आपने देखी और साथी बड़े यूद की तैयारी में इरान कैसे है इसको लेकर आज एक्सपर्स के साथ भी करेंगे चर्चा क्योंकि इरान से जो बड़े संकेत मिल रहे हैं कितना बड़ा खत्रा है है वहीं उक्रेन में रूस का बड़ा मिसाल हमला हुआ है और साथ मियाटमी अडर वाटर ड्रोन का टेस् इसको इसे तराइडार गे care अश The ईसको लेकरव की जो दो संकेत मिल रहे हैं और तरीके से उसे अडर ऐड़ेका कर रहे हैं और अमेरिका के बीच युदं का ये दूसरा पढ़ा कैसे शुरु हो चुका है इस बार में डीटेल होगी आपके सामने वहीं इरान पर ब्रिटन की यलगार अमेरिका से इरान की तल्फी के बीच अब ब्रिटन कैसे कर रहा है इरान से युद्ध की तैयारी डीटेल होगी आपके सामने वहीं लिबनन पर हमले की तारीख तै लिबनन पर इसरेल कब करेगा सबसे बड़ा वार, इसकी तारीख तैह हो गई है, कौन सी है वो तारीख, बड़ा खुलासा, अब से थोड़ी देर में, वही 90,000 नेटो सैनिक है तैयार, रूसी बॉर्डर के नजदी क्यों जमा हो रहे हैं, 90,000 नेटो सैनिक, क्या रूस पर हमला होने वाला है, ब और सबसे बड़ी खबर यमन पर, अमेरिका और बिटिन के डबल अटाक को लेकर, अल जबनाहा अलाके में, मिस्साल स्ट्राइक हुई है, हुथी के कमान सेंटर पर बड़े हमले को अंजाम दिया गया, हुथी के पोर्ट बेस को टागेट किया गया है, एक और सबसे बड़ सेंटर को बनाया गया निशाना, मिर्लीज के हालात को देखते हुए, यमन जिस तरीके से अभी तक हमलों को अंजाम देता आया है, उसके बाद अब यूएस और यूके मिलकर डबल अटाक करते हुए, हुथी के पोर्ट बेस को टागेट कर रहे हैं, उसी वक्त की तस्वीर आपके सामने जब हुथी के कमान सेंटर पर इस बड़े हमले को अंजाम दिया गया, और अब इरान के खिलाफ युद में ब्रिटन, एक और बड़ी खबर, हुथी पर हमलों में अमेरिका के साथ है ब्रिटन, और इरान का प्रोक्षी ग्रूप है हुथी, और बिटिश अख अखबार दे टेलिग्राफ की तरफ से किये जा रहे, बड़े दावे को लेकर खबर ये सामने आई है, जहां हुथी पर हमलों में अमेरिका के साथ ब्रिटन है, और हुथी पर हमला इरानी खत्रे पर अटाक है, इरान के खिलाफ युद में ब्रिटन, और यही दो बड़ी आपने देखी, जहां किस तरीके से हुथी पर अटाक ना सर्फ यूएस बलकि यूके की तरफ से भी किये जा रहे हैं, और आब बड़ा दावा ब्रिटिश अखबार में इसको लेकर किया जा रहा है, और मिडल इस में युद और भढ़केगा, इस्रेल और लिबनान में भी होगा युद, एक और बड़ी खबर, जनवरी के अंत में होगा इस्रेल, हिजबुला के बीच युद, हलाकि गाजा से लिबनान की तरफ मूफ कर रही है, इस्रेली सेना और वशिंग्टिन पोस्ट ने इसको लेकर बड़े दावे किये हैं, और इन दावों के तहत मिल रहे संकेत को लेकर सबसे बड़ी खबर सामने आई है कि जनवरी के अंत में इस्रेल, हिजबुला के बीच युद होगा, यानि साफ है कि इस्रेल और लिबनन अब एक बार फिर होंगे आमने सामने, और युद के इस हालात के बीच में गाजा से लिबनन की तरफ मूवमेंट एक सबसे बड़ी वज़ा मानी जा रही है क्योंकि इस्रेली सिना की मूवमेंट को लेकर ये बड़े दावे किये गए और रूस के साथ युद की तयारी में नेटो है, नेटो मिल्टरी चीफ की तरफ से बड़ी चेतावनी, रूस के साथ महा युद के लिए तयार रहे नेटो रौबाउर की तरफ से किये जा रहा है दावे और बड़े बयान जा हतियार और गुला बारूत का तेजी से हो रहा है प्रोडक्शन और नेटो देशों के नागरिकों को भी अब तयार रहने की बाद कई जा रही है रूस के साथ तयारी में नेटो नेटो मिल्ट्री चीफ की ये बहुत बड़ी चेतावन हतियारों की तेजी से हो रहा है प्रोडक्शन को लेकर ये बड़े दावे किये जा रहे है नेटो की इस तैयारी नेटो देशों के नागरिकों को दी जा रही तैयार रहने की चेतावनी क्या मतलब है इसका इस बार में करूँगी चर्चा लेकिन इस भी इस तीन बड़ी खबरे एक साथ आपके सामने जहां हुदी के कमांज सेंटर पर हुए हमले की तस्वीर हमने आपको दिखाई वहीं गाजा से लिबनन की तरफ हो रहे इसरेली सेना की मूव्मेंट के तैद बड़े दावे वशिंग्टन पोस्ट की तरफ से भी किये गए है और महतपून ये है कि आप रॉब बाउर महा युद के लिए तैयार रहे नेटो और हतियार और गोला बारूत का जिस तरीके से हो रहा है तेजी से प्रड़क्शन उसका हवाला देते हुए बड़ी बात कह रहे है जीरी बक्षी सर सबसे पहले नेटो की तैयारी और हतियार और गोला बारूत की प्रड़क्शन को देखते वे ये वार जोन के हालात में बड़ी मेसेजिंग तो होती है लेकिन आज की इस बयान को आप कैसे देखते हैं जहां नेटो देशों के नागरिकों को भी तैयार रहने की बात कहीं जा रही है देखिए वो जो युक्रेन की युद्ध में हालत बहुत पतली हो गई है युक्रेन का मनोबल बढ़ाने के लिए रिशी सुनाक प्राइम मिनिस्टर रिशी सुनाक कैईव में फ्लाइइन किया था कुछ दिन पहले उन्होंने और आश्वासन दिया कि हम आपको नहीं छोड़ेंगे लेकिन जमीन पर संकेत कुछ और है यह जो 90,000 ट्रूप्स की नेटो एक्ससाइज है यह एक जादातर संकेतिक कोर्सिव डिप्लॉयमेंट है मैं नहीं समझता वो युद्ध करेंगे रूस के साथ क्योंकि उसका सीधा मतलब परमानों युद्ध पे जाना अटॉमिक वार अभी कोई रिस्क करने के लिए तैयार नहीं इसका मतलब कि यह जो है कोर्सिव डिप्लॉयमेंट की एक्ससाइज है यह रूस को चितावनी देने की कोशिश है कि आगे मत बढ़ो और एक बड़ा हमला जो है युकरेन में ना करे रूस इसलिए उसको थोड़ा सा जिजक पैदा करने के लिए है अब अमेरिका भी रूस से तेल खरीदना शुरू कर दिया है यह डील सामने आई है अमेरिका अब पिविट टू एशिया कर रहा है उसको चीन की तरफ चीन का खत्रा लग रहा है कि वो ताइवान पे हमला कर देगा वो यहां से अपना पिंड छोडाना चाहता है यॉरप को कह रहा है कि आप मोर्चा समालो अमेरिका अब पिविट करेगा चीन की तरफ एशिया की तरफ यह लॉजिकल है यह स्ट्रेटीजिक व्यूपॉइंट से यह बहुत एहम एक शिफ्ट हो रहा है यूकरेन की लड़ाई तकरीबन खतम हो चुकी है उनकी फाउज बहुत बुरा चोट खाई है अपने हमलों में बिल्कुछ सही कहा है रेज़र पर कमर्शल शिफ पर हुती का हमला हुती के हमले की तस्वीरे भी अब सामने आई है जहां शिफ में लगे सीसीटीवी कैमरे में हमले की तस्वीर हुई है कैद यह तस्वीर अब आपके सामने शिफ में लगे सीसीटीवी कैमरे के जरिए हमले की ये तस्वीर है आपके सामने रख रहे हैं, जो आदेखे किस तरीके से हुथी के हमले की तस्वीर सामने आई, कमर्शिल शिप पर हुथी का ये हमला, एक और बड़ी खबर, इस बीज जना देखे किस तरीके से अमेरिकी शिप पर हुथी का हमला हुआ, कैम रेंजर पर हुथी के मिसाइल अटाक को लेकर ये बड़ी खबर है सेंस कौम की अधिकारियों ने हमले की पुष्टी भी की है मिसाइल हमले में शिप के एक हिस्से को नुक्सान पहुँचा है और अब यमन पर अमेरिका और बिटिन के डबल अटाक को लेकर खबर जहां अल जबनाहा इलाके में मिसाइल स्ट्राइक हुई है हुथी के कमान सेंटर पर ये बड़ा हमला हुआ हुथी के पोर्ट बेस को निशाना बनाया किया है हुथी के हमले पर अमेरिका के पलटवार को लेकर रेक और सबसे बड़ी खबर आई है जहां हुथी की तीन आंटी शिप मिसाइले ध्वस्ट कर दी गई हैं आपको बता दें यूएस सेंट्रल कमांड फोर्स ने ये दावा किया है यमन में हुथी के मिसाइल सेंटर को नश्च कर दिया गया है अमेरिकी फोर्स ने तीन जगों पर इस हमले को अंजाम दिया तो लगतार हुथी पर भी अमलों को अंजाम अमेरिकी फोर्स की तरफ से दिया जा रहा है जहां यूएस सेंट्रल कमांड फोर्स ने बड़ा दावा किया है यमिन में हुती के मिसाइल सेंटर को नश्च करने का और अमेरिकी फोर्स ने तीन जगों पर जिस तरीके से हमले को अंजाम दिया है तस्वीरे जारी कर ये नुकसान पहुचाया गया है और उसकी तस्वीरे जारी कर बड़े दावे किये जा रहा है हुती के हमले पर अमेरिका के इस पलडवार को लेकर यह सबसे बड़ी खबर सामने आई है हुती के टिकानो पर US शिप का हमला और बड़ी खबर यह आई है कि कैसे अब हुती और А dessas की यह ड़ी जा रही है जहां US Central Command Forge हुती पर बड़े हमलों को अन्जाम दे रहा है और यमिन में हुथी की तीन आंटी शिप मिसाइलों को ध्वस्त करने का दावा किया गया है 24 घंटे में हुथी के 17 मिसाइलों को तबाह करने का दावा किया गया है और यमन में हुथी का मिसाल सेंटर तबाह करने का ये दावा जहां पिछले 10 दिनों से हुथी के ठिकानों पर हमलों को अंजाम दिया जा रहा है अब हुथी के खिलाव ग्रीस के मिशन पर संकट एक और सबसे बड़ी खबर 17 ग्रीस नौसेनिकों ने हाइडरा फ्रिगेट का साथ छोड़ दिया है रेट्सी में तेनात होने वाली थी ये ग्रीस की फ्रिगेट और अमेरीकी नौसेना के साथ मिलकर हुथी पर हमले का प्लान बनाया गया था लेकिन इस बीच ये बड़ी खबर आई है ग्रीस नेवी को 30 ना है अब क्रू मेंबर्स की भी तलाश है विनोद अगिस्तिन सर इस वक्त हमें जॉइन कर चुके हैं विनोद सर ये बड़ा सवाल है इस पूरे रीजिन में बढ़ते खत्रे के बीच किस तरीके से ग्रीस अभी ताग कोलिजन कर रहा था यूएस नेवल फ्लीट के साथ इस हालात को निपटने के लिए लेकिन यहां तो हूती के खिलाफ ग्रीस के मिशन पर ही संकट नजर आ रहा है देखे इसके जो जैसे जनरल ना भी जिखर किया था इसके दो बड़े कारण हैं सबसे पहला कारण तो आंटी इस्राइल तो ही है बट जो हम देख नहीं रहें वह है आंटी साओधी जो भी रेड़ सी से गुजरेगा या जो भी ऑईल या कुरूड साओधी से निकलेगा उसको अगर रोक दिया जाए तो साओधी के हलात पतले हो जाएंगे क्यूंकि मैक्सिमम ऑईल उनका जो है अरब खाड़ी से यूरप के तरफ जाता है और जब से नॉट स्ट्रीम और सारी चीजों का बंद हुआ है उस समय से इनका सारा ओईल यहां से जा रहा है और हूती का यह करना सबसे बड़ा रीजन यह है कि इनका और साओधी का बिल्कुल चत्यसकाराया है सब जानते हैं और इसको इरान इसी लिए सपोर्ट कर रहा है ताकि यह अपना उल्लू भी सि जो शिया सुन्दी का जो मामला है इसको भी बीच में लाकरके सोच रहे हैं कि यह भी साथ साथ में निपट जाए सौटोट हो जाए से लेकिन सेक्यूर्टी स्टिबिलिटी लाने के लिए यह जो रेडिनेस और प्रिपेडनेस नजर आती है उसके तहट सेक्यूर्टी चालेंजर और थ्रेट रेट सी में लगातार बढ़ता जा रहा है और उस तहासे यह समझना भी जरूरी है कि आज के इस हालात को देखते बड़ी जंगी तैयारी में इरान बड़ी खबर इरान ने बौर्डर पर भेजे बालिस्टिक मिसाल की ट्रांस्पोटेशन के विडियो भी आए है सामने आपको बता दे पाकिस्तान के मिसाल अटाक का जवाब दे सकता है तीम दिन पहले इरान ने जैश अलदल को टागिट किया था ये इस मूवमेंट की तस्वीर आपको दिखा रहे है जो बड़ा संकेत दे रही है और इसी के तहट बड़ी जंग की तैयारी में इरान ये सबसे बड़ी खबर सामने आई है जहां तीन दिन पहले इरान ने जैश अलदल को टागिट किया था और उसके बाद ये बालस्टिक मिसाल के ट्रांस्पोटेशन की इरान ने बॉर्डर पर ये बालस्टिक मिसाल भेजे हैं तो इरान की तैयारी के क्या बड़े संकेत मिल रहे है इस बारे में आगे करूँगी चर्चा लेकिन उससे पहले एक और सबसे बड़ी खबर इरान की विदवनसक नुक् इरान नहीं दे रहा है एक साल में 100 किलो से ज्यादा सर्वधित यूरेनियम प्रड़क्शन इरान कैसे कर रहा है इसको लेकर ये बड़ी खबर सामने आई है इरान की नुक्लियर जंग की तैयारी को लेकर खबर इसने है क्योंकि सर्वधित यूरेनियम भंडार इरान और इरान के पास परमाणू हतियार के लिए परियाप्त मातरा में यूरेनियम है आई-ए-ई-ए की तरफ से भी बड़े दावे किये जा रहे है और इंटरनाशनल परमाणू उर्जा एजेंसी को ये जानकारी साजान नहीं कर रहा है इरान इरान का रवया निराशा जनक है और इस बीच ये सबसे बड़ी खबर के साथ ही अब मैं इंफ्रमेशन वाल का भी रुक करना चाहूंगी क्योंकि एक डेटा आपके सामने रखेंगे जहां हाई उर्जान परमाणू बॉम ये इसलिए कह रहे हैं क्योंकि यहां देखिए 2021 में 0 कोई आकड़ा ऐसा नहीं था ये डेटा उस लिहास से आपके सामने रख रहे हैं जहां 60% तक सर्वधित यूरेनियम पर केजी और अगर 90% तक ये पहुंच जाता है जीडी बक्षी सर आप ये जादा बहतर बता पाएंगे कि आखिर ये आकड़े किस तरीके से इस पूरे रीजिन में इरान की बड़ी त क्यों पाता आया? इरान के बर खिलाफ एरान ने अपनी मिजाईल ताकत बड़ी हद से जादा बढ़ा ली है और बहुत इजाफा उसमें हुआ है अब खबरे आ रही हैं कि उनके पास कोई 90% enriched uranium उन्होंने इकठा कर लिया है कोई 5 या 6 बॉम बनाने के लिए और वो हर महीने 5-6 बॉम बना सकत हैं ये और वो इसमें लगे हुए हैं ये भी खबरें आ रही हैं अनकनफर्म कि वो अपना परमानू परीक्षन करने वाला है ताकि वो अमेरिका को चेता दे इरान को इसराइल को चेता दे कि डॉन्ट मेस्विद आस अगर आप करोगे तो आपको भयंकर परणाम भुगतने पड़ेंगे उसने नॉर्थ कोरिया का मॉड़ल देख लिया है कि जब से नॉर्थ कोरिया न्यूकलर पावर हो गया है किसी की हिमाकत नहीं हुई कि उसके साथ छेड़खानी करे उसके ऊपर हमले की कोशिश करे जैसे ही न्यूकलराइज एरान हो जाता है दो होल पाजिस्तान के आर्मी चीफ बी पाँच दिन का दोरा करके आये थे अमेरिका का जहां वो पेंटेगन से मिले विक्टॉरिया नूलंड से मिले जो की हर जगा गफलत बगएरा जो कराती है उनके पीचे उनका बड़ा हाथ रहता है यूक्रेन में भी उनका बड़ा हाथ रहा था तो अब वो पाकिस्तान को खड़ा करने की कोशिश कर रहे है एरान के बरकिलाफ ताकि एरान को चो तरफा घेरा जाए और एरान भी अपने जो एकसिस आफ रिजिस्टेंस है जो उसके जो बाशिंदे है हाउतीज, हेजबला, हमास इनको वो बाखु भी इस्तमाल कर रहा है शामिल जो की उसके मलीशिया है एराक में और सीरिया में आपने देखा होगा कि एरान ने अभी स्ट्राइक्स, मिजाइल स्ट्राइक्स की ह एक वो कह रहे थे कि मुसाद का बेस था इर्बिल में उसके उपर अटैक्स किया है उसने पाकिस्तानी जैश अदल के जो सुनी जो लड़ाके है बलूचिस्तान के उनके बरखिलाफ स्ट्राइक्स की है जिसका पाकिस्तान ने 48 घंटों में जवाब दिया और अब जो है इर पंदरा सो से ज्यादा बताई जाती है जिसमें ना सिर्फ तेल अवीव और हाइफा में इसुरेली बेस सामने आते हैं बलकि कुछ ऐसे एरियाज जिसको देखते हुए इस बड़े संकेत इरान की तरफ से मिले हैं हलाकि इरान के खिलाफ युद में ब्रिटन भी है एक और हमलों में अमेरिका के साथ ब्रिटन है इरान के प्रॉक्सी ग्रूप है हुथी और ब्रिटिश अखबार दे चैलिग्राफ की तरफ से किये जा रहा है इस बड़े दावे को देखते हुए ये खबर आपके सामने जहां देखिए हुथी पर अटाक की तस्मीरे तो जारी की जा रहे हैं लेकिन एरान से यूएस और ब्रिटन के युद को लेकर बात हम क्यों कह रहे हैं क्योंकि जिस तरीके से लगातार युद को अंजाम युद और ज्यादा आग्रवेट होता जा रहा है येमन में बढ़ते बिगड़ते हालात और वहां पर अब हुथी पर हमलों क अंजाम दिया जा रहा है हला कि ये बड़ी खबर सामने आई है जहां ब्रिटन और युएस लगातार हुथी पर हमलों को अंजाम दे रहे हैं और हुथी पर हमलों में अमेरिका के साथ ब्रिटन है हुथी पर हमलों का मतलब इरान पर हमला और हुथी पर हमला बड़ी रणन जो दावे दे चेलिग्राफ की इस रिपोर्ट की आधार पर किये जा रहे हैं। जो आपको यह समझना जरूरी है वो आर्थिक मदद के साथ उनको पैसे का मदद भी करता है और इंटेलिजन्स का भी मदद करता है। सर आपकी आवाज अभी चली गई है जल्द आपके पास वापस लोटती हूँ लेकिन इस बीच एक और सबसे बड़ी खबर का रोग जहां ब्रिटिन ने वर्ल्ड वार की वर्निंग दी है और ब्रिटिन के डिफेंस टीफ ने वर्ल्ड वार की दी है चेतावनी। आपको बता दे चीन, रूस, इरान के खिलाफ हो सकता है विश्वयुद। दुनिया की बड़ी और उभरती शक्तियों के बीच जंग का ये दावा किया जा रहा है तो दुनिया प्री वर्ल्ड वार फेज में है और पांच साल के अंदर हो सकता है विश्वयुद। चीन, रूस, इरान के खिलाफ विश्वयुद। का ये संकेत दे रहे हैं और बिटन के डिफेंस चीफ ग्रांच शॉप्स ने ये बड़ी चेताब नहीं दी है इरानी प्रॉक्सी ग्रूप भड़का रहे हैं संगर्ष फॉक्स न्यूस को दिये गए इंटिव्यू में ये बढ़ा दावा और फारस की खाड़ी में अबिटिश वोर्डश ट्कर को लेकर एक बड़ी खबर आई है जो आपको बता दे तो एक और बड़ी खबर का रुक करने से पहले देखिए किस तरीके से मिडिलिस्ट में महायुद की चर्चा हमने की है लेकिन अब लिबनान से जंग और इस्रेल ने दिया है काउंट डाउन क्योंकि IDF का लिबनान में विद्वनसक पलटवार खबर आई हिजबुला के लॉंच सेंटर को तबाह करने को लेकर हिजबुला की पोस्ट पर बॉम बढ़साई गए हैं आइरन डोम एयर डेफेंस ने ड्रोन मार गिराया है हिजबुला ने ड्रोन अटाइक दिया और इसरेल ने हिजबुला को विद्वनसक धमकी दी है जों इसरेली मंतरी बैन गाविर ने युद की धमकी दी है हमें हिजबुला के साथ युद करना चाहिए युद शुरू नहीं किया तो उतरी इसरेल में मुश्किलें बढ़ती जाएंगे मिडल इस में और भढ़केगा युद बड़ी खबर इसरेल और लिबनान में युद होगा जन्वरी के अंत में होगा युद इसरेल और हिजबुला के बीच आजा से लिबनान की तरह मुव्मेंट की तस्वीरे एक बार फट से भी आपको दिखाएंगे जहां इसरेली सेना की ये मुवमेंट नजर आई है और वशिंग्टिन पोस्ट ने इसको देखते हुए बड़े दावे किये हैं युद के इस सालात के बीच ये बड़े संके जहां इसरेल और लिबनान में युद पका क्योंकि जन्वरी के अंत में इसरेल हिजबुला के बीच युद होगा ये दावा किया जा रहा है नौधन बॉर्डर पर इसरेल की जबर्दस तैयारी को लेकर बड़े दावे दक्षिन लिबनान बॉर्डर पर जमा हो रही इसरेली सेना की मूवमेंट को लेकर तस्मीरे सामने आई जहां गाजा से लिबनान की तरफ आईडी एफ मूवमेंट कर रही है और लंबे बक्स हिजबुला उतरी इसरेल पर जिस तरीके से हम लोग को अन्जाम दे रहा है इसरेल लिबनान युद टालने में लगा हुआ है अमेरिका और वशिंग्टन पोस्स की तरफ से जिस तरीके से ये दावे किये जा रहा है अमेरिका विनोट सर ये सवाल आपसे करना चाहूंगी क्योंकि अमेरिका ने शुरू से इसरेल को युद को और ज्यादा इगनाइट होने से बचने की सला दी है लेकिन इस हालात में इसरेल ने अमेरिका की भी नहीं मानी है तो क्या ये दावा एक और बड़ा संकेत दे रहा है जहां इसरेल और लिबनन में जनवरी के अंत में युद की बात कहीं जा रही है देखिए ये जो military industrial congressional complex इसके बारे में मैं और जनरल साफ पिछले एक साल से बात कर रहे हैं अमेरिका के इशारे के बिना इसराइल एक कोली भी दर उदर नहीं कर सकता है अमेरिका दुनिया को कुछ और कहता है और करता है पीछे बैक डॉर में कुछ और करता है जब तक ये गाजा स्ट्रिप का, गाजा और फिलस्तिनी मामले का और हमास का कोई पर्मनेंट इलाज ना हो जाए, आप और मैं यह भूल जाए, और दुनिया यह भूल जाए कि इस जुद से पीछे हटेगा, बिल्कुल नहीं, इस नोट पॉसिबल, तो यह बिल्कुल ही एक क औरosion जाए कि आज जो कम है जो सारे पॉलिटिकल पारटि को ओपनली एकॉपिशिली पेटर इजड़ देता है, तो ओफिश यली कोई भी पॉलिटिकल पारटी को सपोर्ट करेगा है क्यूंकि उनके पैसे लोग जीत करके आती है तो यह सारी चीजें, जो हैं हत्ती के दात ह और हमें आपको और हमारे दर्शकों को जो इन बातों के बियॉंट पारदर्शिता से देखना को है बिल्कुल सूर लेकिन इन हालात के बीच में जिस तरीके की सिती नजर आ रही है घाजा में आईडियेफ के विद्वांसर धमाकों को लेकर भी खबर मिली है जा मरीन कॉप्स फाइटर्स ने आईडी ब्लास किया है और हमाज के ठेकानों को धमाके से कैसे उड़ाया तस्वीर आपके सामने इस्रेली एफ फोर्स ने बाक अप पंबा रिकी आईडी एफ ने आईडी लगाते हुए वीडियो भी जारी किया है वेस्ट बैंक के तुलकर में आईडी एफ के ग्राउंड ऑपरेशन को लेकर खबर जहां चार्सों से जाधा विस्फोट को को नश्च किया गया सोच ऑपरेशन में 27 अथियार जप्त किया गया आईडी एफ ने पांच मिन्फाक्टरिंग युनित्स को तबहा किया वेस्ट बैंक में सोच ऑपरेशन सेनिकों के बीच पहुँचे आईडी एफ चीफ एक और खबर जंग लड़ रहे सेनिकों से की मुलाकात जहां नियानवे डिविजिन कमांडर्स के साथ हुई मीटिंग कुछ रिजर्वस को घर भीजेगा इस्रेल सेनिकों में युद का त देखने गया था अगरानात के बीच लोग अपनों को तो तलाश ही रहे थे लेकिन अपने घरों को जमिनोज होने के बाद एक बार फिर्ट ये युबक यहां पर अपने घर देखने के लिए पहुचा था और ये स्थानिय युबक ने तश्वीरें कैद कीन है जिस अबासन इलाके में भी मिसाइल गिरी हैं और लगातार खान यूनिस में हम लोगो अंजाम दिया जा रहा है गाजा पर टू स्टेट सिल्यूशन मुम्किन बाइडन ने टू स्टेट पॉलिसी का इशारा किया है नेत्याहूं से बात करने के बाद बाइडन का ये बायान जहां टूस्टेट सिल्यूशन के कई विकल्प बाइडन ने बोदे हैं और नेत्याहूं ने टूस्टेट सिल्यूशन के लिए मना नहीं किया है युद्गे हालाद के बीच एक और बड़ा बयान गाजा में टू स्टेट सिल्यूशन उस बार में इन्फर्मेशन आपके सामने रखते है जो बाइडन ने घाजा में टू स्टेट पॉलिसी का इशारा किया है और गाजा की सुरक्षा में इस्रेली सेनिकों की तैनाती भी हो सकती है गाजा में एंट्री से पहले IDF कर सकती है हर एक वाहन की भी जाँच गाजा को फिर से बसा कर वहां फिलिस्तिनी सरकार तयार करना और गाजा में शिक्ष और सरकारे विभाग को पूरी तरीके से बदलने को लेकर इस्रेली मीडिया की तरफ से बड़े दावे किये जा रहे हैं आला कि टू-स्टेच सिल्यूशन पर नेतने याहू की सकती को लेकर भी खबर आई है जो गाजा का सुरक्षा नियंत्रन जरूरी बता रहे हैं नेतने याहू भविशे की विवर्सा के लिए हमारी शर्थ है और ज्यादतर इस्रेली फिलिस्तीनी राज्ये के विरोध में हैं हम जो इलाका खाली करते हैं वहां आतंक मिलता है जी डी बक्षी सर नेतने याहू का ये इशारा जो बाइडन का इशारा क्या युद्ध के हालात के बीच बड़े संकेत मिल रहे हैं देखिए बाचीत हो रही है पोस्ट कॉन्फिक्ट क्या होगा वाट इस दे रोड मैप आगे और इसके इतहत अमेरिका इस वेरी क्लियर की जब तक टू स्टेट सल्यूशन ना की जाए ये कोई लॉंग टर्म सल्यूशन नहीं हो सकती इसराइल का कहना है कि एक इसराइली स्टेट जो है वो हमेशा एक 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 पालस्टीनियन एंटिटी वो हमेशा हमारे लिए खत्रा रहा है तो जॉर्डन रिवर के इस तरफ का जो सारा इलाका है वो हमारे सुरक्षा नियंतरण में, सिक्यूरिटी कंट्रोल में जब तक नहीं हुआ, इस्राइल की सिक्यूरिटी गारेंटी नहीं की जा सकती और कुछ हद तक बात सही भी है, आप देख रहे हैं कि अभी भी वो हाइफा के ऊपर मिजाइल स्ट्राइक्स हुई है और बीच बीच में जब भी मौका मिलता है, हमास वाले सिर उठा कर, अपनी बिल से, स्वरंग से सिर निकाल कर, इस्राइल की तरह मिजाइल फायर कर देते हैं तो इस्राइल तो लगा हुआ है, जी तोड, कि वो पूरा हमास का तबाही कर देते हैं और क्या नेतनियाहू उसलिए हास से हालात जो बाइडन के सामने इसलिए रख रहे हैं क्योंकि सैने नियंतरन इस हालात को देखते वे जरूरी हो गया देखिए वो कह रहे थे कि भाई, solutions क्या है, what is the matrix of options एक है कि गाजा की जो फिलिस्तीनी population है, उसको वहाँ से खदेड दिया जाए, इजिप्ट में खदेड दिया जाए दूसरा है कि वहाँ पे वो लेके आए, Palestinian जो authority है, उसको वहाँ पे राज करने दिया जाए, ये American solution है लेकिन इनका कहना है कि उसका कोई नियंत्रण नहीं रहेगा, हमास फिर से वहाँ पे, सिर्व वहाँ पे उठा लेगी और आक्रोश उस इलाके में बहुत है अब किस तरह इसको एक long term strategy के एतेहद diffuse किया जाता है, ये तो देखने वाली बात है, अभी तक नेतन याहू सहाब तो टस से मस नहीं हो रहे है वो कह रहे हैं कि मेरी सुरक्षा, मेरे राश्टर की सुरक्षा सर्वोप परी है और उसके लिए मेरे को कुछ न कुछ नियंत्रण रखना होगा इस क्षेत्र पे, नहीं तो हमारी ये सारी लडाई बेकार गई, जो भी हमने कुर्बानियां दी हैं वो सब बेकार जाएंगी क्योंकि दो-तीन महीने मों फिर वो ही हम पे रॉकेट फायर शुरू करने वहां से हो जाएंगे बिल्कुल सही सार लेकिन ये हालात और इस बीच यूएस की तरफ से जो बाइडन की तरफ से मिले बड़े संकेत इसको लेकर हम चर्चा कर रहे थे लेकिन आप नेटों की वार वर्निंग को लेकर अगली बड़ी खबर हमारे पास है जहां देखें रूस का युक्रेण पर विद्वनसक पलटबार ये पहली बड़ी खबर आपको दिखाना चाहूंगी जहां कुपियांस फ्रंट लाइन के पास युक्रेण पर अटाक हुआ है ये तस्मीर देखें रूसी होविद्सर ने युक्रेण की बाकनाईज ब्रिगट पर हमले को अंजाम दिया रूसी अमने तीस उक्रेणी सेलिकों की मौत और युक्रेण के तीन आमद वाहनों को भी तबाहा किया गया रूस बॉर्डर पर कॉन्क्रीट बंकर बनाएगा नेटो बाल्टिक डिफेंस लाइन पर कॉन्क्रीट बंकर बनेंगे बॉर्डर पर आस्टोनिया बनाएगा छे सो बंकर लात्विया लुधियानिया भी प्रोजेक्ट में शामिल बताय जा रहे हैं जहां 65 मिलियन डॉलर बजट से अगले सार बंकर पर काम होगा शुरू रूस के साथ युद्ध की तैयारी में नेटो बड़ी खबार नेटो मिलिटरी शीफ की बहुत बड़ी चेतावनी अलाकि रूस के साथ महा युद्ध के लिए तैयार रहे हैं नेटो रॉब बाउर का ये बयान हतियार और गोला बारूत का तेजी से जिस सरीके से प्रडक्शन हो रहा है नेटो देशों के नागरिकों को भी तैयार रहने की बात कही जा रही है इंफिमेशन इस बारे में आपके सामने जा देखे वर्ल्ड वार की तैयारी में नेटो क्यों कह रहे है क्योंकि रूस के खिलाब महाजंग की तैयारी को लेकर बड़ा दावा जा रूस एरान नौर्थ कोरिया को जवाब देने की लिए ड्रिल और नौर्थ अमेरिका में जल जमीन समंदर में वार एक्सरसाइज़ आपको बता दे 90,000 से जादा सेनेक इसमें भाग लेंगे 50 से जादा वार्शिप, 50 बॉमबर, 80 से जादा फाइटर प्लेन और 1200 टैंक आमद वहिकल्स भी इसमें रहेंगे शामिल